हेलो गाइस, देखिए आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी top cutting. तो मेज़रमेंट उसका मैंने आपको दिखा दिया स्क्रीन पर। तो देखिए अब स्टार्ट करते हैं। ये मैंने यहाँ से लिया है अपना तीरा, ठीक है, तीरे का हाफ करके लिया है एट इंच। और ये है मेरा मुड्ढे का निशान। तो मुड्ढे में हम क्या करेंगे, हाफ इंच बढ़ा लेंगे, ठीक है। उसके बाद मुड्ढे का निशान लगाएंगे, क्योंकि वो हाफ इंच ऊपर से हम कट कर देते हैं ना, इसलिए, ठीक है। ये हमारा लिख गया मुड्ढे का निशान। अब यहाँ से मैं चेस्ट का निशान लगाऊंगी। तो हमारी चेस्ट जितनी है उसका चौथाई भाग लेंगे और उसमें एक डेढ़ इंच आगे बढ़ा करके तब ले लेंगे, ठीक है। और फिर ये मेरा कमर का निशान है, तो चोली की लंबाई लगा लेना। मेरी चोली की लंबाई चौदह इंच है। उसके बाद मैंने कमर का निशान लगाया है, ठीक है। कमर का भी हमें चौथाई भाग ही लेना है। उसके बाद कमर का निशान लगाने के बाद दोनों को चेस्ट का निशान और कमर के निशान को मिला देंगे और फिर हम यहाँ पे मुड्ढे की गोलाई देंगे। जो हमें आगे की गोलाई देनी है वो थोड़ी सी हम बाहर की साइड से लेंगे, हल्का सा बाहर की साइड उसकी गोलाई कर देंगे और जो पीछे की गोलाई होगी वो सीधे सीधे अंदर के अंदर ही होगी, ठीक है। उसके बाद देखो ये गले का निशान लगा रही हूँ। तो मेरा गले गले का निशान है, आगे का मैं छः इंच रखूँगी, ठीक है, टॉप में, क्योंकि मुझे थोड़ा सा बड़ा ही चाहिए। और जो पीछे का है वो मैंने चार इंच लिया है, ठीक है। देखिए चार इंच हमारा पीछे का है। आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो, बड़ा छोटा जैसे आपको पहनना है वैसा। और मैं इसमें सिंपल गोल गला बना रही हूँ, ठीक है। ये मेरी गले की कटिंग हो चुकी है और ये मेरा कमर का निशान हो चुका है। अब मैं कमर के निशान से ही यहाँ पे प्लेट लगाऊंगी, ठीक है, प्लेट का निशान लगाऊंगी। तो ये हमारी प्लेट्स की चार चार इंच की मैंने इसके ले लिए चौड़ाई, और यहाँ पे मेरी पाँच इंच की ये हमारी प्लेट लग चुकी है, ठीक है। पाँच इंच की मैंने ये प्लेट लगा ली है यहाँ पर। और अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो जो हमारा पहले पीछे का गले का निशान है और पीछे का मुड्ढे का निशान है उसको कट कर देंगे, ठीक है। तो देखिए ये कट हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, जो हमने ये पहले हम दोनों पल्लों को अलग अलग कर लेंगे। उसके बाद हमें क्या करना है, जो प्लेट का निशान है उसको दूसरी साइड में भी लगाना है, सेम पाँच इंच की प्लेट, ठीक है। आपकी जो चोली है उसको मैंने अलग कर लिया है। और अब क्या करेंगे, इसमें जो आगे का निशान लगा हुआ था, जैसे कि आगे गले का निशान और मुड्ढे का निशान, उन दोनों की हम कटिंग कर लेंगे। तो ये मैंने कटिंग कर ली है। और अब जो मेरा ये मैंने प्लेट का निशान लगाया था, अब इसको हम दोनों साइड में सेम पाँच इंच की लगाई थी तो पाँच इंच की आगे पीछे दोनों साइड कर लेंगे, ठीक है।
दोनों पल्लू में लगाएंगे हम वैसे ही सेम पाँच पाँच इंच की प्लेट्स, ठीक है। तो देखिए ये मैंने यहाँ से सेम मेज़रमेंट लिया है जिससे हमने अभी बताया था, और पाँच इंच की यहाँ पर भी हम प्लेट लगा देंगे दोनों साइड में। प्लेट लगाने से क्या होता है, हमारी जो फिटिंग है ना वो बहुत अच्छी आती है। तो देखिए मैंने ये दोनों साइड लगा दी है प्लेट्स, ठीक है। ये हो गया मेरा चोली की कटिंग तैयार। अब मैं इसमें नीचे फ्रिल लगाऊंगी तो वो फ्रिल की कटिंग करूंगी। जैसे कि मेरी पूरी चो, चोली की जो लंबाई है वो पच्चीस इंच है, तो चौदह इंच तो मैंने चोली की लंबाई ले ली, बाकी के जो इंचेस बचे हैं उसको मैं अपने फ्रिल में यूज़ कर लूँगी, ठीक है। उसको उतने इंच की मैं अपनी फ्रिल बनाऊँगी, तो उसी हिसाब से मुझे अपनी फ्रिल काटनी है। अगर आपको चोली की लंबाई ज़्यादा चाहिए तो उसी हिसाब, सॉरी चोली अपने टॉप की लंबाई आपको ज़्यादा चाहिए तो उस हिसाब से आपको निशान लगाना है, ठीक है। तो देखिए अब ये बाजू की कटिंग कर रहे हैं हम। ये मैंने मुड्ढे का निशान लगाया है और अब इसको सीधा कर देंगे, ठीक है। और आगे से दो इंच पे आ, ये मेरा निशान हो चुका है, यहीं से हम फिटिंग का निशान भी लगाएंगे, ठीक है। यहाँ से देखो दो इंच पे मैंने ये निशान लगाया है और फिर यहाँ से पाँच इंच की एक, पाँच इंच पे चार इंच पे हम सीधी लाइन खींच देंगे और फिर उसी से हल्की सी जुड़ती हुई गोलाई देते हुए एक और लाइन ड्रॉ खींच देंगे, ठीक है। अब यहाँ पर मैं जितना आपको बाजू की फिटिंग है आपकी उतना लेना है और उसमें एक दो इंच आगे बढ़ा करके लेना है, ठीक है। और दोनों को ऐसे मिला देंगे। अब हम इसकी कटिंग करेंगे तो कटिंग करते हुए क्या करेंगे, हम आगे की कटिंग एक साथ नहीं करेंगे, पहले हम पीछे की कटिंग करेंगे, उसके बाद दोनों कपड़ों को खोल करके, दोनों कपड़ों को खोलने के बाद फिर आगे की कटिंग करेंगे, ठीक है। तो देखिए ये मेरे आगे की कटिंग हो रही है। तो देखिए ये मेरे यहाँ टॉप कंप्लीट हो चुका है। मैंने इसकी बाजू और ये सब तैयार कर दिया है। अगर आपको इसकी सिलाई वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, मैं वो भी आपको दे दूँगी। तो इस तरह से आप अपने टॉप्स घर में ही, घर पर ही बैठकर बना सकते हैं। Thank you guys.